हेलो दोस्तों गोड़ीवनिंग, दोस्तों, आज के इस वीडियो में भात करेंगे कि स्लाइडिंग ड्र को इंस्ट्टॉल किस तरहाई चैनल पर, लंक अपको düşक्च्छी बठन पर भीमन को वाला जो आप स्कृण पर भी फोटो देख रहे हो उसके ऊपर है तो दोस्तों यह स्लाइडिंग चैनल में दरवाजा किस तरह से इंस्टॉल करते हैं किस तरह से दरवाजा का मेजरमेंड लिया जाता है और किस तरह से उसके जो हाइड्रोलिक होते हैं उनको सेट किया जाते यह सारा का सारा इस वीडियो में हम मयाद कवर करने वाला हूं और दोस्तों मैं आपको प्रोमिस करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी दूसरा वीडियो नहीं देखना पड़ेगा इस चैनल के रिगार्डिंग तो दोस्तों चलिए बीना टाइम वे मैं आपको आगे आपको दिखाऊंगा तो एक इस टाइप की होती है वो एक होती है इस टाइप की जो कि ये नीचे की साइड लगेगी पतली चैनल नीचे की साइड लगेगी और इसमें जो वील आते हैं वो पुछ इस तरह के आते हैं तो दोस्तों इसमें जो वील आता है वो उपर नीचे करने के लिए होता है और यह जो ठेशी है यह हमको जब दर्वाजे को अंदर बिठाना होता है तो सबसे पहले क्या करना है कि इसको यह से दबा के इसको हमको यह से लोग कर देना है इसके बाद दर्वाजे को गिसी में बिठा के इसको इसा यह से करें के तो यह तो दोस्तों पूरी तरह से इसको में आपको समझाओंगा कि किस तरह से इस तवाली चैनल से दर्वाजा बिठाया जाता है और इसमें आई है यह चार हाइड्रोलिक जो कि एक दर्वाजे में दो लगेंगे यानि कि दोनों साइड से काम करेंगा रेगुलर आपने देखा तो दोस्तों यह हाइड्रोलिक किस तरह से लगाए जाएंगे मैं आपको पूरा समझा दूंगा इस वीडियो में तो दोस्तों और इसके साथ आते हैं इस टाइप के कुछ लोग आते हैं तो यह लोग काहां पर काम लगते हैं यह जब हमको डेर की बोर्डर होती हैं यानि क पर अगर कहीं पर हमको इंस्टोल करना है तो यह लोग इस तरह से लगता है तो यह जो दर्वाजे वो यह चैनल से पाहर नहीं निकलता है तो दोस्तों यही प्रक्रिया है पूरी चलिए मैं आपको समझाता हूं कि किस तरह से यह पूरा काम करता है तो दोस्तों को यह चार कुछ इस तरह से छेनल होती हैं यह उपर की साइड में इस तरह से फिट होती है यह हाइड्रोलिक देख लो किस तरह से आपने होती हैं और निच्य वाली चैनल भी इसी तरह से फीट हो जाती है उसको हम को Hammam बिटेंटे कर देने है के तो दोस्तों इस वाली चैनल में दरवाजय गन् intellect लिए हमको क्या करना है जो इसमें चोड़ाई का नğम निकालने के लिए thousand से यकिन जादा लेना है और हायट में यह बाली दार यहां तका जो भी नाप है उसमें से हमको तीन डॉरा माइनस कर देना है क्योंकि हम डेड़ डॉरे की गेप निचे रखेंगे तो इस तरह से हमको इसका नाप ले लेना है अगर आपको थोड़ी सी अगर कम गेप रखनी है तो आप 6 में भी कर सकते हो लेकिन हैंडो पाले मारनें की जूरूत नहीं होती है कि हमको सिर्फ यह घांचा मार देना है नीचे वाला खांचा आप अपनी इस आप से मार सकने प्री यह उसमें पॉत श जान रखना होता है इसमें को हाइट अउपर हमको हैड्रोलिक लगता है इसके लिए हमको क्या करना है कि यह जो इस तरह से यह जो यह तक जो नाप है वो हम को तीन इंच 5 दॉरा भीर फिर पौने चारींच का रखना है अगर आपका इधर साइड में वीन्य या कुछ लग रहा है तो उसके साथ हमको ये नाप रखना है तो इस तरह से हमको उपर वाले में ये लगाते हैं थोड़ा से ज्यान रखना है अगर हम अगर हम इसको तीन इंच पांच दोरा पूने चारी इंच रखेंगे तो ये हमारा ह और बटकी धाप से यहां का इसका नापं ले लिया है तो इस तरह से आप ले सकते हो इस तरह से हमको ये डिस्टेंस रखना है तो हमको जो ये हाइडुलिक है वो प्रोपर काम करेंगा अगर व Pourquoi गोदो इसको अपर- Interestingly करने के लिए ये जो स्कुछ है आपको इसको टाइं य कि यूज् giving you work . अब एंदर कैसे बिठाना है फिक दिखा देता हूं इव सहरा है तो सबसे पहले आपको इस तरह से निच्चे मैं इसको इसको इन बिठा देना है और उसके बाद उपर का आपको इसके एक गिसी है इसके बरोबर उस फिल को इस तरह से ले जाके वो जो ठेसी है उसको अनलोक कर देनी है तो दोस्तों इसको मैंने अनलोक कर गया है इस ठेसी को भी अनलोक कर दूँगा यह कुछ इस तरह से चलता है आप देख लीडिये तो जैसे की आप देख सकते हो कि जो पहला मेरा दर्वाजा है वो इंस्टॉल हो गया है लेकिन अभी इसमें एक सेटिंग करना बाखी है इसका जो हाइड्रोलिक है उसको हमें अभी साही करना है उस्तो हाइड्रोलिक को कि इस तरह से यहां पर लोग हो जाती है तो यह हो जाएगा दूसके बाद आपका हाइड्रोलिक जो है काम करने लग देख सकते हो इस तरह से तो दोस्तो इस तरह से मैं दूसरा दर्वाज भी इंस्टॉल कर देता हूं उसके बाद मैं आपको पूरा व्यू दिखाता हूं कि यह छोटा कबड़ है लेकिन फिर भी इसमें मैंने स्लाइडिंग किया है तो यह किस तरह से काम कर रहा है अच्छा है या नहीं है इसका भी स्मूथली नहीं चलते हैं क्योंकि यह बहुत लइडवेड होते हैं इसके लिए हीलते होले हम इसको जैसे छोस्ते में आती हैं तो दोस्तों स्व Wayडियो को स्यारू में ही बता और आपको अच्छे से समझ आ गया होगा और अगर आपको अच्छे से समझ नहीं आया है कुछ भी दिक्कत प्लीज आप नीचे कमेंट करके बताएगा मैं उसके उपर फिर से वीडियो बना कि आपको फिर से समझा दूँगा और मैं पूरी कोशिस करूँगा कि आपको अच्छे से समझ आ जाए और आपको पूरा समझ आ गया होगा कि किस तर से इस दरज को लगाए जाता है ठोग दोस्तों अगर वीडियो एच्छा लगा हो तो प्लीज हमारे चैनल को सबस्करब किजए क्योंकि 95% वो वीवर हैं जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया वने यह तो दोस्तों प्लीज एसा मत कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगा हूँ तो वीडियो को लाइक कीजिए नीचे कमेंट करके आप बताए कि आपको यह और चैनल he भाइक किया वीचे कीजिए और I